स्वागत है आप सभी का Fact India Sports के इस वीडियो में और मैं हूं आपके साथ Divyanshu Jaiswal. इंडिया और नेदरलैंड्स के बीच जो मैच हुआ, जहां पर टीम इंडिया ने पहले बैटिंग करी और 410 रन का एक विशाल स्कोर नेदरलैंड्स के सामने रखा। अब अगर इंडिया की पारी को देखें या बैटिंग यूनिट को देखें तो सबने रन मारे। रोहित शर्मा का 50 आया, विराट का आया, शुभमन का आया, श्रेयस अय्यर की सेंचुरी आई, के राहुल का शतक आया और पांचों शुरू के बल्लेबाजों ने एक ऐसा तूफान चिन्नास्वामी बेंगलुरु में लाया कि भाई नेदरलैंड्स हक्का बक्का रह गया, यूं कहे कि दिवाली पे दिवाला निकला। पर उसके बाद भी लोग विराट कोहली पर सवाल उठाना शुरू कर दिए। जैसे ही विराट आउट हुए, सोशल मीडिया पर hashtag selfish, hashtag tuk tuk, hashtag king Kohli, hashtag Virat Kohli trend करने लगा। अब उसकी वजह क्या थी? तो वजह मैं आपको बताता हूं कि स्कोर कार्ड थी उसकी वजह। भारत ने बनाए 410 पे 4, जिसमें रोहित शर्मा के 61 रन है चौवन गेंदों पे, जिसमें स्ट्राइक रेट है 112.96। शुभमन गिल का स्ट्राइक रेट है एक सौ उनसठ, उन्होंने बनाए 32 पे इक्यावन। श्रेयस अय्यर का स्ट्राइक रेट है 136, चौरानवे गेंद पे 128 रन बनाए और राहुल का स्ट्राइक रेट है एक सौ उनसठ का, चौसठ गेंद में 102 रन। अब इन चार बल्लेबाजों का तो चलो 100 से ऊपर स्ट्राइक रेट है, तो यहाँ पे कोई बात ही नहीं हो रही। यहाँ पे बात हो रही है जो पूर्व कैप्टन है किंग कोहली, विराट कोहली की, जिन्होंने 91.07 की स्ट्राइक रेट से छप्पन गेंदों में इक्यावन रन बनाए, पांच चौके और एक छक्का। रोलोफ वैन डर मार्वे की गेंद पर वो आउट हुए थे, कट शॉट खेलते हुए, जो आप तस्वीर में देख सकते हैं। और ये उनके 50 का सेलिब्रेशन था कि भाई 50 हुआ था। अब जब विराट कोहली इस तरह से आउट हुए, क्योंकि शुरुआत में आपने देखा था जब मैच अगर आप देख रहे हो तो विराट शुरू में स्ट्रगल कर रहे थे, बल्ले पे बन, गेंद आ नहीं रही थी, रन बन नहीं रहे थे, गैप मिल नहीं रहे थे, बट जैसे ही उनकी लय आई, पांच चौके भाई साहब ने मार दिए, एक छक्का भी मार दिया। और अगर विराट रहते तो ये निश्चित था कि विराट अपना सौ भी करके जाते, प्लस शायद कम गेंदों में करके जाते, क्योंकि चिन्नास्वामी की जो पिच है उसे अक्सर बैटिंग पिच कहते हैं, छोटा सा ग्राउंड है, बैटिंग पिच है और खूब रन यहाँ पर बनते हैं। और विराट अगर कुछ और गेंदे रहते तो वो शतक भी पूरा कर लेते। ये पता था कि सौ के स्ट्राइक रेट से ऊपर वो शतक खेलते, बट विराट ने क्योंकि शुरुआत में समय लिया, बट बाद में वो एडजस्ट हो गए थे, छप्पन गेंदों में इक्यावन रन बनाए इक्यानवे के स्ट्राइक रेट से। बट जो उनके जो हेटर्स हैं भाई साहब, वो एक बार फिर से वो एक्टिव हो गए और उन्होंने कहा कि यार ये टुक-टुक विराट कोहली है, ये अपने पर्सनल माइलस्टोन के लिए खेलता है। एक तरफ रोहित शर्मा है जो अटैक करके खेलते हैं, एक तरफ विराट है जो पूरे इनिंग की पेस को कम कर देते हैं, टुक-टुक टुक-टुक करते हैं। इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर चलने लगी। अब आपको पता ही है भाई, विराट वर्सेस रोहित की जो फैन आर्मी है ना, वो आपस में ही भिड़ पड़ते हैं। उनको ये नहीं दिखता कि यार ये टीम इंडिया की तरफ से खेल रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, दोनों खिलाड़ी अच्छा खेल रहे हैं, टीम इंडिया जीत रही है, और क्या चाहिए। नहीं भाई, इस समय भी उनको चीजें निकालनी है और उसमें वही फिर कंपैरिजन लाते हैं कि रोहित तो उस स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं, विराट उस स्ट्राइक रेट से खेल रहे हैं। अब दोनों का गेम अलग है, दोनों की टेक्निक अलग है, दोनों की स्ट्रेटेजीज अलग है। अगर विराट लंबा खेलते तो ये रोहित को पता है कि भाई विराट टाइम लेंगे, और रोहित को ये पता है कि विराट भरोसे का दूसरा नाम है, तो मैं तेजी से खेल सकता हूं ताकि विराट धीरे खेल पाए, कोई दिक्कत नहीं है, टीम को कोई दिक्कत नहीं है। ये जो हेटर्स है ना, इनको बड़ी दिक्कतें आ जाती है। ये कहते हैं टुक-टुक है, सेल्फिशनेस है, पर्सनल माइलस्टोन है। भाई साहब ये टीम इंडिया अब तक आठ के आठ मुकाबले जीती है, जिसमें रोहित और विराट हाईएस्ट रन स्कोरर रहे हैं, गेंदबाजी शानदार रही है। तो मतलब उन लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि भाई आप टीम इंडिया की जीत पर ध्यान दो, टीम इंडिया जीत रही है या नहीं जीत रही है उस पर ध्यान दो, ना कि पर्सनल माइलस्टोन जैसे कि रोहित कितने करना बना रहे हैं, विराट कितने बना रहे हैं, अरे यार स्ट्राइक रेट उसका ज्यादा है, अरे उसका स्ट्राइक रेट कम है, ये सब बातों पर ध्यान ना दें। भारत को वर्ल्ड कप जीत जाने दें, उसके बाद आईपीएल में करते रहना, स्ट्राइक रेट औसत ये सब आते रहेगी आईपीएल में, but as an Indian team, as an unit, please अभी आप ये सब मत करिए। ये हाथ जोड़ के आप लोगों से निवेदन है। आपकी इस बारे में क्या राय है और आपको क्या लगता है, क्या सच में विराट टुक-टुक पारी खेले थे या फिर वो नीड ऑफ the our थी या फिर वो थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे? आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दीजिए। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब।